नमस्कार, पंजाब केसरी में आपका स्वागत है। मैं हूं बलवंत अक्षक। किसान आंदोलन अभी जारी है और आज इस मुद्दे पर हम बातचीत करेंगे भाजपा के वरिष्ठ नेता और HarcoBank के चेयरमैन डॉक्टर अरविंद यादव से। डॉक्टर साहब, आपने देखा कि दिल्ली में जो गणतंत्र दिवस के दिन हुड़दंग हुआ और लगा कि किसानों के प्रति लोगों में नाराजगी बढ़ी है, लेकिन जिस ढंग से अब हरियाणा से और उत्तर प्रदेश से बड़ी तादाद में ट्रैक्टर वहां पहुंच रहे हैं, तो आपको क्या लगता है ये आंदोलन लंबा खिंचेगा अभी?
देखिए, ये जो 26 तारीख को हुआ, ये एक हिंदुस्तान के गणतंत्र के लिए एक काला दिन था, काला धब्बा था जो नहीं होना चाहिए था। इससे पूरी दुनिया के अंदर हमारा शर्म से सिर झुका है, हम शर्मसार हुए हैं। मैं उसकी निंदा करता हूँ, भर्त्सना करता हूँ। और जो आप किसान आंदोलन की बात कर रहे हैं, किसी भी समस्या का समाधान कभी भी निकलेगा तो बातचीत के जरिए ही निकलेगा, चाहे कितना भी पैंसठ दिन के लगभग इस आंदोलन को चलते हुए हो गए और कितने दिन भी किसान बैठकर इस सारे आंदोलन को चला लें, जब भी बातचीत का हल निकलेगा बैठ के ही निकलेगा, टेबल पर ही निकलेगा। और संवेदनशील सरकार है मोदी जी की और 11 बार बात बैठ के किसानों के साथ कर चुकी है। तो आपके पंजाब केसरी टीवी के माध्यम से मैं किसानों से, किसान के नेताओं से ये आग्रह करूंगा कि आप फिर बातचीत की टेबल पर आएं और सरकार के साथ बातचीत के, क्योंकि सरकार बातचीत खुले मन से कर रही है। जो भी संशोधन आप चाहते हैं आप बताएं ना, संशोधन के लिए कहां सरकार पीछे हट रही है कि भाई इसके बिलों के अंदर हम लोगों को ये सूट करता है और ये सूट नहीं करता है। लेकिन एक ये जिद बांध लेना कि हम तीन कानून वापस के बिना मानेंगे नहीं, ये ना लोकतंत्र के लिए अच्छा है, ना देश के संविधान के लिए अच्छा है, ना ये पार्लियामेंट के लिए अच्छा है। फिर तो ये एक ऐसी परंपरा हो जाएगी कि फिर तो पार्लियामेंट का महत्व ही कुछ नहीं बचेगा कि कोई भी बिल बहुमत के साथ पार्लियामेंट हमारी पास करेगी, क्योंकि ये सिर्फ भाजपा की सरकार का सवाल नहीं है, देश के अंदर किसी की भी सरकार हो सकती है। और यदि एक बार ये रास्ता खुल गया और ये परंपरा बन गई कि भाई सरकार के बिल पास करने का कोई महत्व नहीं रह गया, तो फिर ये लोकतंत्र नहीं बचेगा इस देश का। मैं करबद्ध प्रार्थना करना चाहूंगा आपके टीवी चैनल के माध्यम से कि इसको बातचीत के साथ सुलझाएं। यदि आपको लगता है कि बिलों के अंदर कुछ खामियां हैं, बड़े मन से सरकार डेफर करने को भी तैयार थी और कमियां हैं तो उनको भी दूर करने को तैयार है, लेकिन बातचीत की टेबल पर आए और बातचीत से समस्या का हल निकाले, मैं ये आग्रह करूंगा।
डॉक्टर साहब देखिए, केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जब भी किसानों के साथ बातचीत होती है उससे एक दिन पहले ये कहते हैं कि कानून तो वापस नहीं होंगे, और किसान संगठन बातचीत के लिए जब जाते हैं उससे पहले बोल के जाते हैं कि जब तक कानून वापस नहीं होंगे हम अपने घर नहीं लौटेंगे। तो केंद्र सरकार ने भी जिद पकड़ी हुई है, किसानों ने भी जिद पकड़ी हुई है, समाधान कैसे होगा?
देखिए, ये किसानों को जिद छोड़ना पड़ेगी। ये केंद्र सरकार का जिद का सवाल नहीं है, ये लोकतंत्र का, ये पार्लियामेंट की अस्मिता का सवाल है, ये संविधान की रक्षा का सवाल है। और यदि पार्लियामेंट की रक्षा भी कोई सरकार नहीं कर सकती तो इससे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण उस देश के लिए कुछ, उस संसद के लिए कुछ हो नहीं सकता। इसलिए मैं निवेदन करूंगा किसान संगठनों से कि बातचीत का हल निकाले। अरे बिल की जिद क्यों?
बिल के अंदर यदि कुछ कमियां हैं, बिल के अंदर खामियां हैं तो उनको दूर करा लो। तो यदि उनकी खामियां और खामियां खामियां दूर हो जाएंगी तो बिल तो अपने आप ही सारी चीजों को ठीक कर देगा। आप इस बात को क्यों अड़े हुए हैं कि बिल वापस लें, बिल वापस लें? यदि ये बिल वापस हो गए तो क्या ये देश के संविधान का अस्तित्व बचेगा? क्या इस पार्लियामेंट का अस्तित्व बचेगा? हम क्या कह पाएंगे छाती चौड़ी करके दुनिया के सामने के सबसे बड़ा गणतंत्र हमारा देश है। इसलिए मैं आपके माध्यम से फिर निवेदन करूंगा कि जो बिल के अंदर उनको लगता है सरकार बड़े मन से चीजों को ठीक करने को कल भी तैयार थी, आज भी तैयार है, कल भी तैयार रहेगी। बातचीत का समाधान करें और खामियां हैं तो उनको बातचीत के द्वारा दूर करवाएं। डेफर की बात सरकार ने की है, उसमें यदि कुछ रास्ता निकल सकता है तो वो रास्ता निकालें, लेकिन ये किसान बंधु इस जिद को छोड़े कि ये बिल वापस होंगे तभी हम बातचीत के लिए आएंगे। जिद से कभी भी ना परिवार नहीं चलता है, तो ये तो इतना बड़ा देश है, ये कैसे चल पाएगा? ये हमें समझना पड़ेगा, गंभीरता उसकी समझना पड़ेगी। हमको जो है सारी चीजों का ध्यान रख के निर्णय करना पड़ेगा, वो निर्णय आसानी से निकल जाएगा। संवेदनशील सरकार है मोदी सरकार, और मोदी सरकार का तो संकल्प है कि हम 2022 तक किसानों की आमदनी को दुगना करेंगे। डेढ़ साल के लिए डेफर कर रहे हैं, ये भी देश के सामने आ जाएगा कि दो साल के अंदर ये कानून डेफर होने के बावजूद भी सरकार कैसे दुगनी आमदनी को करती है। चाहे वो केंद्र सरकार ने किसानों के खाते में 6000 देने की बात की हो, हरियाणा सरकार ने 6000 और देने की बात की हो, 12000 सरकार के खाते से किसानों के खाते में जा रहा है। इसके बाद मैं दक्षिण हरियाणा से आता हूं। दक्षिण हरियाणा के अंदर जिनको ये था कि भाई सरकार पता नहीं MSP पे खरीद करेगी कि नहीं करेगी, हमारी सरकार ने डंके की चोट पे कहा था कि हरियाणा के अंदर बाजरा हम खरीदेंगे और इक्कीस सौ पचास रुपए खरीदेंगे। इक्कीस सौ पचास रुपए के हिसाब से एक एक दाना खरीदा गया। मैं एक जनवरी को किसानों के साथ आके मुख्यमंत्री जी का आभार व्यक्त करके गया। वहीं पड़ोस के अंदर राजस्थान है, राजस्थान का भी चोरी छुपे बाजरा आके हमारी मंडियों के अंदर बिका। राजस्थान सरकार ने क्यों नहीं बाजरा खरीदने का काम किया? उनकी बेल्ट के अंदर भी बाजरा होता है। तो ये हर तरीके से सरकार, चाहे वो प्रदेश सरकार हो, केंद्र सरकार हो, किसानों की हितैषी सरकार है। किसानों को इसे अपनी सरकार मान के, अपनी हितैषी सरकार मान के आगे बढ़ना चाहिए। मैं ये निवेदन करना चाहूंगा।
लेकिन किसानों को भरोसा क्यों नहीं हो रहा कि भाजपा उनकी हितैषी है? क्यों इन बिलों को लेकर उनके मन में आशंका है कि उनकी जमीन चली जाएगी, पूंजीपतियों का कब्जा हो जाएगा? भाजपा समझा क्यों नहीं पा रही किसानों को?
देखिए, ये जो सारा षड्यंत्र विपक्षी दलों का हो रहा है और जो किसानों के कंधे पर बंदूक रखने का काम कर रहा है, आज पार्लियामेंट का सेशन शुरू हुआ और आज पार्लियामेंट के सेशन का उन्होंने राष्ट्रपति के अभिभाषण का जो है बहिष्कार किया। क्या ये लोकतंत्र के लिए ठीक है? क्या कांग्रेस सरकार ने इस देश में बहत्तर साल की आज़ादी के बाद भी पचास साल से ज़्यादा राज किया है उन्होंने, और राज करने के बाद उनके मैनिफेस्टो के अंदर ये सारे बिल की बात उन्होंने की थी कि नहीं की थी? आज मुंह छिपा के जनता का सामना क्यों नहीं करते? आज उनके कंधे पे बंदूक लगा के क्यों करते हैं? आज अपने मुंह को काला क्यों नहीं करते हैं? क्यों बहिष्कार करने जाते हैं कि ये हम नहीं कर पाए, मोदी सरकार ने किया है, बड़े मन के साथ इसको स्वीकार क्यों नहीं करते हैं?
तो ये देश को भी समझना पड़ेगा, ये किसानों को भी समझना पड़ेगा कि मोदी जी ने जिस तरीके से सिर्फ देश के अंदर नहीं दुनिया के अंदर भारत का गौरव बढ़ाने का काम किया है और किसान इस देश की आत्मा है और किसानों की आत्मा, इस देश की आत्मा जब तक मजबूत नहीं होगी तब तक कोई सरकार और कोई देश मजबूत नहीं हो सकता। और मोदी सरकार उसके लिए प्रतिबद्ध है, उसके लिए कटिबद्ध है। और किसान भाइयों को मैं फिर निवेदन करूंगा कि किसी तरह से भी आपके यदि कहीं खिलाफ कोई बिल में आपको लगता है तो उसको ठीक कराएं, अपनी जिद को छोड़ें बिल वापसी की और इसका निर्णय कराएं बैठ के सरकार के साथ, और सारी चीजों का हल बातचीत से कल भी निकलेगा, बातचीत से निकलेगा, परसों निकलेगा तो बातचीत से निकलेगा। आप और इसको आंदोलन को कितना भी चला लें, जिस दिन भी हल निकलेगा वो बातचीत से निकलेगा। तो बातचीत से इस हल को निकालें, मैं ये आग्रह करना चाहूंगा अपने देश के अन्नदाता से।
डॉक्टर साहब, आप कांग्रेस पर तो आरोप लगा रहे हैं, विपक्षी दलों पर भी आरोप लगा रहे हैं, लेकिन आप तो अपनी ही पार्टी के नेताओं को नहीं समझा पा रहे हैं कृषि बिलों को लेके। कल रामपाल माजरा ने पार्टी छोड़ दी, उससे पहले परमिंदर सिंह ढुल ने छोड़ी, बूटा सिंह ने छोड़ी, कितने लोग तो आपकी पार्टी छोड़ गए, समझा क्यों नहीं पा रहे आप अपनी पार्टी के नेताओं को कि इन कृषि बिलों का फायदा है किसानों को?
देखिए, सबको सारी चीजें समझ में आ रही हैं। यदि जान के बूझ के मैं आंख बंद करूंगा तो वो आंख बंद करने से अंधेरा तो हो जाएगा, लेकिन मैं मन के अंदर की आंखों को बंद नहीं कर सकता हूं। ये देश का जो है हर किसान समझ रहा है, ऐसा नहीं है कि किसानों को समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन जो ये किसानों के नाम पर बंदूक कंधे के ऊपर रख के चलाने का काम राजनीतिक दल कर रहे हैं, राजनीतिक पार्टियां कर रही हैं, वो एक जो है इस देश के लिए बड़ा खराब काम हो रहा है। वो इस देश के किसानों को समझना पड़ेगा, इस देश की जनता को समझना पड़ेगा। कोई किसी को अपने कंधे का इस्तेमाल करने ना दे। मोदी सरकार प्रतिबद्ध है इस देश के किसानों की उन्नति के लिए और ये पूरी तौर पर हम लोग समझा भी रहे हैं किसानों को, किसानों के समझ में भी आ रहा है, लेकिन कुछ लोग आके इसको अपने राजनीतिक स्वार्थ के कारण से सारी चीजों को खराब कर रहे हैं। मैं वो खराब करना छोड़ेंगे नहीं, इसलिए मैं उनसे आग्रह भी नहीं करना चाहूंगा। मैं इस देश के अन्नदाता से ही आग्रह करना चाहूंगा कि आप थोड़ा सा अपनी बुद्धि, विवेक, ज्ञान से बैठ के करें कि इसको, इस बिलों के अंदर आपके खिलाफ क्या बातें हैं। यदि कहीं भी कोई बैठ के चर्चा करने का है, खुले मंच पर भी चर्चा करने का है, तो हमारे नेता जो कृषि के हमारे जानकार है, हमारे कृषि के, के क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं, उनके साथ बैठ के चर्चा करें और उस चर्चा में से निकलेगा तो मैं निश्चित तौर पर हमारे देश के कृषि मंत्री भी सारी चीजों को समझते हैं, वो भी एक बहुत बड़े किसान हैं, उनका पूरा जीवन किसानी के अंदर गुजरा है, तो सारी चीजों का रास्ता निकलेगा और रास्ता बातचीत से ही निकलेगा।
डॉक्टर साहब, आप कह रहे हो कि किसान समझ रहे हैं, मुख्यमंत्री किसानों को समझाने के लिए कैमला में गए थे और किसानों ने उनका हेलीपैड तोड़ दिया, मंच तोड़ दिया, वो अपनी रैली नहीं कर सके, इस पे क्या कहेंगे?
देखिए, ये भी एक दुर्भाग्यपूर्ण था कि चुनी हुई सरकार का इस तरीके से विरोध करना, और चडूनी जी ने कहा कि ये सब मैंने किया है, यानी इस तरीके से विरोध करना, यानी ये तो कोई देश के अंदर लोकतंत्र नाम की चीज नहीं रह जाएगी, कोई चुनी हुई सरकार की अस्मिता ही नहीं रह जाएगी। क्या ये ठीक है इस तरीके का कि कोई मुख्यमंत्री जाके अपनी बात कहना चाह रहे हैं और बातचीत भी करने से यदि ये रोकने की बात करेंगे तो इस तरीके से देश को हम कैसे चला पाएंगे? आज देश के अंदर ट्रेड यूनियंस भी हैं, वो भी अपनी बात को करके इसी तरीके का विरोध का रास्ता निकालेंगे तो ये देश हित के अंदर भी ठीक नहीं है, ये प्रदेश के के लिए भी ठीक नहीं है। और जिस घटना की आप बात कर रहे हैं वो घटना भी दुर्भाग्यपूर्ण थी। मुख्यमंत्री की सभा को होना देना चाहिए था, मुख्यमंत्री की बात को अपने किसानों के लिए प्रदेश के अंदर उनकी बात को जाना चाहिए था। किसानों को बात रखने का अधिकार है तो इस देश के चुने हुए लोगों को भी बात रखने का अधिकार है। हम एक दूसरे के अधिकार का हनन करेंगे तो इससे ये हमारा लोकतंत्र कमजोर होगा, हमको इस बात को समझना पड़ेगा।
डॉक्टर साहब, किसानों को तो ये लगता है कि हरियाणा और पंजाब के किसान इन कृषि बिलों को लेकर एकजुट थे, लेकिन भाजपा ने किसानों को आपस में बांटने के लिए एसवाईएल का मुद्दा लिया, नारनौल में रैली की और उसी का कैमला गांव में प्रतिक्रिया थी। आपको लगता है कि इस मौके पर एसवाईएल को लेके रैली करना ठीक नहीं था?
देखिए, एस वाई एल ए की दक्षिण हरियाणा की और हरियाणा की बहुत पुरानी मांग है, कोई नई मांग नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट का उस पर डिसीजन भी आया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आने के बाद पंजाब सरकार ने जो खुदी हुई नहर थी उसको भी भरवाने का काम किया। तब कहाँ चले गए थे किसान? जो है किसानों के हितैषी हैं, तो पंजाब के किसान क्यों नहीं हरियाणा के किसानों के हितों के अंदर खड़े हुए कि हरियाणा के ये पानी कहाँ जा रहा है, आज बह के ये पानी पाकिस्तान के अंदर जाता है कि हरियाणा के किसानों को पानी मिलेगा, हरियाणा की सूखी जमीन जिसका सबसे ज्यादा फायदा मेरे क्षेत्र को दक्षिण हरियाणा को होने वाला है, तब ये कहाँ चले गए थे? आज यदि अपने हक के अंदर दक्षिण हरियाणा का किसान इस बात को या हरियाणा के किसान इस बात को उठाता है तो आप अपनी मांग के लिए यदि आपको लोकतांत्रिक अधिकार है तो दक्षिण हरियाणा के हरियाणा के किसान को पंजाब के किसानों से अपना पानी मांगने का अधिकार क्यों नहीं है? ये भी अधिकार की बात है। तो इसमें यदि मुख्यमंत्री जी या दूसरे लोग या मेरे जैसे लोग यदि इस बात को उठा रहे हैं, पानी की बात कर रहे हैं, एस वाई एल के पानी की बात कर रहे हैं, तो इसमें कौन सी गलत बात कर रहे हैं?
नहीं, लेकिन सरकार ही मांग करे, केंद्र में आपकी सरकार है, हरियाणा में आपकी सरकार है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, इंप्लीमेंट किसने करवाना ये जो मुख्यमंत्री जाके वहां मांग करेंगे एसवाईएल का पानी दे दो?
नहीं, देखिए, एस वाई एल के पानी की मांग के लिए ये रैली नहीं थी, ये गलत जानकारी है। वो किसानों के वो की रैली थी, किसान अधिकार रैली थी, वहां जाके वो अपनी बात रखने वाले थे और प्रदेश के मुखिया को अपने जनता के, अपने मतदाता के बीच में जाके बात करने का पूरा अधिकार है, उनकी बात को सुनना चाहिए। हो सकता है कि किसी के मन को वो बात ठीक लगे, किसी के मन को बात नहीं ठीक लगे, लेकिन किसी को भी इस तरीके से रैली करने से रोकना और संवैधानिक मुखिया को रोकना ये किसी तरह से भी उचित नहीं ठहराया जा सकता है। ये मैं इसको ठीक नहीं मानता हूं।
डॉक्टर साहब, मंच पर केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह भी मौजूद थे और उन्होंने कहा कि दक्षिण हरियाणा के लोग तो मुख्यमंत्री जी समझे हुए हैं, आप वहां रैली कीजिए जब पानी की बहुतायत है। एक मंच पर मुख्यमंत्री और केंद्र के मंत्री में अगर सहमति नहीं है तो उस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, देखिए, ये भी कोई सहमति और असहमति का सवाल नहीं है। मेरे अपने विचार हो सकते हैं, तो मैंने अपने विचार यदि रखे हैं, दूसरे को वो विचार नहीं आ सकते। तो एक राव इंद्रजीत सिंह साहब ने भी इसकी एक सलाह दी थी कि भाई ये रैली तो इसमें पानी है, जाके वहां भी आप बात रखिए। तो ये तो पूरे प्रदेश के मुखिया हैं, उनके लिए तो दक्षिण हरियाणा, उत्तर हरियाणा, पश्चिम हरियाणा, मध्य हरियाणा, उनके लिए पूरा हरियाणा एक है। ढाई पौने तीन करोड़ की जनता उनका परिवार है, तो वो अपनी बात को कहीं भी रखें। तो इसको इस दृष्टि से देखना कि राव इंद्रजीत सिंह ने कहा तो उसको इसलिए मुख्यमंत्री जी वहां रैली करने गए थे, नहीं तो वो रैली करने जाने वाले नहीं थे। मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं रखता, वो पहले से तय था और एक रैली नहीं थी, इसके बाद भी रैलियां और होना थी, लेकिन इस सबको सौहार्दपूर्ण वातावरण बना रहे। किसानों को का विरोध है तो इस विरोध को, क्योंकि संवेदनशील सरकार होने का यही है कि जिद पे सरकार नहीं अड़ी, हेलीकॉप्टर मुख्यमंत्री ने नहीं उतारा, मैं इसके लिए भी बधाई दूंगा। वो उतारते, वहां प्रशासन आ-, आता, वहां पुलिस फोर्स आता, कुछ भी अनहोनी घटना घट जाती, लेकिन उन्होंने उस सब को भी रोकने का काम किया है। इसको आप दूसरे रूप में देखेंगे, आंदोलन वाले लोग कहेंगे कि हमने मुख्यमंत्री का हेलीकॉप्टर नहीं उतरने दिया, लेकिन मैं इसको दूसरे रूप में देखूंगा कि मुख्यमंत्री ने अपना हेलीकॉप्टर नहीं उतारा तो एक संवेदनशीलता का परिचय दिया था कि यदि वहां पर उतरता और कोई अनहोनी हो जाती तो उसमें कुछ लोगों को चोटें आ जाती, कुछ हो जाता, तो वो प्रदेश के लिए किसी तरह से भी ठीक नहीं था। और यही बार बार मैं दोहरा रहा हूं कि प्रदेश की सरकार और केंद्र की सरकार संवेदनशील सरकार है। 26 जनवरी को जो हुआ है उसको भी सरकार रोक सकती थी। कितने पुलिस वालों को जो आंकड़े आ रहे हैं कि 400 के लगभग पुलिस वाले इंजर्ड हैं, अस्पताल के अंदर दाखिल हैं, उनको गहरी चोटें आई हैं, कई लोग जो है बहुत सीरियस स्थिति के अंदर हैं, लेकिन फिर भी केंद्र सरकार ने, दिल्ली पुलिस ने पूरी संवेदनशीलता का परिचय देते हुए एक बड़ी दुर्घटना इस देश के अंदर रोके होने से रोक दी, वो भी बधाई के पात्र हैं। और बातचीत से हल ही निकलेगा, इन सब बातों से कभी हल नहीं निकलता है। मैं फिर निवेदन करूंगा कि टेबल पर आएं, केंद्र सरकार संवेदनशील है, बैठ के बात करें। जो इनके नुमाइंदे हैं वो इनमें ही अब आजकल फूट पड़ी हुई है। कई सारे लोग बोल के चले गए कि हमने अपने आप को अलग कर लिया, अपने आप को अलग कर लिया। जो भी बचे हुए लोग हैं, जिनको भी लगता है आके बैठ के बात करें और बैठ के बात करके रास्ता निकालें। ये रास्ते रोकने से और ये इस तरीके का माहौल बनाने से, ये सारी स्थिति से रास्ते कभी भी हल नहीं निकला करता है। चाहे हम आज निकालें चाहे कल निकालें, जिस दिन भी हल निकलेगा बातचीत से ही निकलेगा। इसलिए मैं निवेदन करूंगा आपके चैनल के माध्यम से कि टेबल पर बैठें और टेबल पर बैठकर बड़े मन से जिद को छोड़कर बड़े मन से ये फैसला करेंगे तो निश्चित तौर पर इसका हल निकल जाएगा। मैं इसको हल को मुश्किल मानता ही नहीं।
डॉक्टर साहब, नगर निगम चुनाव में मुख्यमंत्री जी अंबाला गए थे और उनके काफिले का विरोध हुआ, उनके काफिले पर डंडे बरसाए गए। आप उत्तर हरियाणा और दक्षिण हरियाणा भाजपा की एक तरह से रीढ़ मानी जाती है। सरकार बनवाने में उत्तर हरियाणा का भी योगदान था, दक्षिण हरियाणा का तो ज़्यादा था, दोनों बार सरकार बनाने में। आपको क्या लगता है कि इस किसान आंदोलन से भाजपा को कोई नुकसान होगा?
देखिए, निश्चित तौर पर राजनीतिक दलों को जब माहौल खराब होता है और इस तरह की बातें होती तो कोई भी राजनीतिक दल सत्ता के अंदर हो उसके लिए सुखद स्थिति नहीं कही जा सकती। लेकिन जब चुनाव में समय है, चुनाव का समय आते तक लोग समझेंगे, लोगों को पता लगेगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा कि ये सरकार किसी भी क्षेत्र के अंदर किसी भी तरीके से कैसे काम कर रही है। क्योंकि ये दूसरी बार मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी चुने गए हैं, उनका 5 साल का रिपोर्ट कार्ड आया है, तो अगले 5 साल के लिए उनको जनता ने बहुमत से मुख्यमंत्री का पद सौंपा है। और जब फिर 2024 के अंदर चुनाव में आएंगे, फिर लोकतंत्र के अंदर तो वोट ही सबसे बड़ी ताकत है, उसी से फैसला होता है। लोकप्रियता का सरकार का उस वही पैमाना है। तो 2024 में आएंगे तो 2024 में फिर तय होगा कि क्या होने वाला है।
डॉक्टर साहब, आपने कई बार दोहराया है कि हल जो है समस्या का बातचीत के जरिए ही होगा, लेकिन केंद्र के कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर तो कह चुके हैं कि अब आगे कोई बातचीत नहीं होगी। उन्होंने अपनी तरफ से किसान संगठनों को अगली बैठक का तो कोई न्योता नहीं दिया है।
देखिए, ऐसा है कि ये बात न्योता, क्योंकि ग्यारह दौर की बात हो गई और फिर मैं वही आपको बता रहा हूं कि भाई एक जिद पे के कानून वापस हो तो हम बैठक में करेंगे, बैठक में आएंगे, लेकिन जिद नहीं छोड़ेंगे तो वास्तव में बातचीत का कोई हल नहीं निकलेगा। और कितने दिन तक नहीं निकलेगा, कितने दिन तक रास्ते रोकेंगे, कितने दिन ठंड के अंदर किसान लोग बैठेंगे, जब भी निकलेगा, चाहे वो पैंसठ दिन हो या एक सौ पैंसठ दिन हो, वो बातचीत का हल कैसे निकलेगा? मैं किसान के नेताओं से, संगठनों से ही पूछना चाहता हूं कि ये कैसे हल निकलेगा? बिना बातचीत के हल निकल सकता है क्या? अरे घर परिवार के अंदर नहीं निकलता बातचीत के बिना हल, तो ये तो इतना बड़ा देश है, इतना बड़ा ये आंदोलन है। तो ये मैं फिर कहूंगा कि कभी भी कुछ भी होगा, जिद से करके, दबाव से किसी सरकार को नहीं झुकाया जा सकता है, बातचीत से ही हल निकाला जा सकता है। पार्लियामेंट का सेशन चल रहा है, इसके बावजूद भी सरकार बैठ के बात करने को तैयार है। बातचीत में जिद नहीं छोड़ी थी, इसलिए कृषि मंत्री का आग्रह था कि भाई बातचीत का करके आप जिद छोड़ के आने को तैयार नहीं हो, आप कृषि कानून को वापस लो। ये जिद बार बार एक ही रट लगाए हुए हो। हम लोग एजेंडा लेके जाते हैं, आपका एजेंडा मांगते हैं, आपको एजेंडा भेजते हैं, वो आपकी बात को हम मानने को तैयार है, लेकिन आप किसी बात के ऊपर भी स्टैंड नहीं लेने को तैयार हो, तो इसलिए हम आगे क्या बातचीत करें, ये कृषि मंत्री ने कहा था। लेकिन यदि किसान लोग बड़े मन से बैठ के बात करके इसके संशोधन चाहते हैं, इसको डेफर कराना चाहते हैं, तो सरकार आज भी बैठ के बात करने को तैयार है। कृषि मंत्री फिर भी बैठ के बात करने को तैयार है। कहीं दूर कृषि मंत्री अपने देश के किसानों से दूर नहीं है। मैं ये निवेदन करना चाहूंगा।
शुक्रिया डॉक्टर साहब पंजाब केसरी बातचीत के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।
तो ये थे भाजपा के वरिष्ठ नेता और HarcoBank के चेयरमैन डॉक्टर अरविंद यादव, जिनका ये कहना है कि कृषि कानूनों पर जो गतिरोध है उसका समाधान बातचीत के जरिए निकल सकता है और किसान संगठन अगर खुले मन से आके केंद्रीय कृषि मंत्री से बातचीत करेंगे तो बातचीत के अगले दौर में कोई ना कोई उस समस्या का समाधान निकल सकता है। पंजाब केसरी के लिए कैमरामैन अमनदीप सिंह के साथ बलवंत तक्षक, चंडीगढ़।